हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Studymeansfun पे। तो केंद्र सरकार की तरफ से एक योजना शुरू की गई जिसका नाम सोलर रूफटॉप पैनल योजना है। इसमें कैसे करना है आवेदन, इसका कैसे मिलेगा आपको लाभ, और इसमें आपको आवेदन करने के बाद कितने दिनों में आपके छत पे या आपके खेत में लगवा सकते हैं सोलर रूफटॉप पैनल। तो जानने के लिए जुड़ रही है हमारे चैनल के साथ, सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। और शुरू से लेकर अंत तक वीडियो देखें तो आपको आप ताकि आपको सारी जानकारी मिल जाए और आप इसका लाभ उठा सकें। तो सोलर रूफटॉप पैनल सौर ऊर्जा को बढ़ावा दिए जाने की योजना के तहत ऊर्जा मंत्रालय ने रूफटॉप सोलर पावर प्लांट लगवाए जाने की योजना में बदलाव किया है। अब उपभोक्ता अपनी पसंद के सोलर प्लांट अपनी छत पर लगवा सकेंगे। सोलर रूफटॉप की देखरेख के लिए एक राष्ट्रीय पोर्टल बनाया जाएगा। रूफटॉप सोलर पावर प्लांट से जुड़ी सारी ज़रूरी बातें। सोलर प्लांट लगवाने की मंजूरी आपको पंद्रह दिन के भीतर सोलर प्लांट लगाने की मंजूरी मिल जाएगी। सोलर प्लांट एग्रीमेंट जो कि है, एग्रीमेंट पाँच सालों के लिए होता है। सोलर प्लांट लगवाने के लिए राष्ट्र पोर्टल पर नेट मीटर के लिए आवेदन करना होगा। बैंक अकाउंट में सब्सिडी आएगी आपके, जो कि सोलर प्लांट लाभार्थी के बैंक खाते में सब्सिडी राशि डाली जाती है। इसके आधिकारिक वेबसाइट है जो कि आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर W W dot solar rooftop dot gov dot in पर उपलब्ध होती है। आप यहां से रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं या कर सकते हैं। इस तरह से लगेगा छत पर रूफटॉप सोलर पावर प्लांट। छत पर सोलर प्लांट लगवाने के लिए राष्ट्रीय पोर्टल पर नेट मीटर के लिए आवेदन करना होगा। बिजली कंपनी आवेदकों को निर्धारित निर्देशक के तहत नेट मीटर खरीदने को कहेगा। इसकी जांच बिजली कंपनी के स्तर पर होगी और जांच के निर्णय को एक को पोर्टल पर डाल दिया जाएगा। नेट मीटर लगने के बाद बिजली कंपनी के आधिकारिक राष्ट्रीय पोर्टल पर उसे शुरू करके तथा Rooftop solar plant new and renewable energy मंत्रालय ने कहा कि डिस्कॉम के स्तर पर समान प्रारूप में एक पोर्टल होगा और दोनों पोर्टलों को जोड़ा जाएगा। जो घरेलू लाभार्थी रूफटॉप सोलर प्लांट लगवाना चाहते हैं वह राष्ट्रीय पोर्टल पर आवेदन कर सकता है। इस आवेदन को करने के लिए लाभार्थियों को आवश्यक जानकारी जमा करनी होगी, जिसमें बैंक खाते का विवरण भी शामिल होगा, जहां सब्सिडी राशि भी दी जाएगी। पंद्रह दिन में मिल जाती है आवेदन को मंजूरी। रूफटॉप सोलर प्लांट में आवेदन करने के लिए बिजली घर को ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, जिसके पंद्रह दिन के भीतर सोलर प्लांट लगाने की मंजूरी मिल जाएगी। सोलर प्लांट लगने के बाद एमएनआर मंत्रालय एग्रीमेंट का फॉर्मेट जारी करेगा, जो आपके और आपके वेंडर के बीच होगा। एग्रीमेंट पाँच सालों के लिए होता है। आपको एक समय अवधि के लिए अपनी छत पर सोलर प्लांट लगवाना होता है। अगर आप हमारे अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक।